नमस्कार एवरीवन, आज फिर से हम हिंदी चैप्टर वन के क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करने वाले हैं, जिसका पहले हम उसकी कविता का व्याख्या किए थे, जो कि वीडियो अवेलेबल है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो आज हम वही चैप्टर के प्रश्न का अभ्यास करेंगे। उससे पहले जो उसकी कविता है उसका सारांश मैं आपके सामने रख रही हूँ, ताकि जो भी कुछ मैंने पिछले क्लास में पढ़ाई थी वो आपको याद आ जाए। तो बस कविता का सारांश हम याद कर लेंगे, फिर हम क्वेश्चन आंसर अभ्यास करेंगे। तो चलिए चलते हैं हिंदी के चैप्टर वन, मन के भोले भाले बादल के बारे में हम पढ़ेंगे। तो उसकी सारांश क्या थी ना, इस कविता का कवि थे कल्पनाथ सिंह जी। सो इस कविता में कवि ने भिन्न भिन्न प्रकार के बादलों का चित्रण के बारे में वर्णन किया गया है। कवि कल्पनाथ जी कहते हैं कि बादलों के बाल क्या होता है ना, झबरदार है और गाल गुब्बार जैसा है। कुछ बादल जोकर की तरह तुंद फुलाए हैं तो कुछ हाथी से सूंड उठाए हैं, कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले हैं तो वहीं और कुछ बादलों में परियों से पंख लगे हैं। ये सभी बादल आपस में टकराते रहते हैं और शेरों से मतवाले लगते हैं। फिर कभी कहते हैं कि कुछ बादल तूफानी है और शैतान भी है, शैतान का रूप भी लेते हैं। वे अपने थैलों से अचानक पानी भी बरसा देते हैं और कभी-कभी किसी का कुछ सुनते नहीं हैं, अचानक से वो चले भी जाते हैं और रह रहकर छत पर दिख जाते हैं हमें और फिर तुरंत बाद वो उड़ भी जाते हैं। कभी-कभी ये बादल जीत पर अड़ आते हैं और इतना पानी बरसाते हैं कि नदी नालों में बाढ़ आ जाती है। कभी कहते हैं कि इन सब के बावजूद भी ये बादल हम सबको अच्छे लगते हैं, ये मन के बहुत ही भोले भाले हैं। तो ये था कविता के बारे में, जो कि मैं पिछले क्लास में बहुत अच्छी तरह से आपके साथ के सामने मैं डिस्क्राइब की थी। आप चाहिए तो टैग कर दी हूँ वीडियो में, वो आप ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको कविता भी समझ में आ जाए अच्छी तरह से। बस यहाँ पर थोड़ी सी उसकी सारांश में बोल रही थी। तो चलिए बिना देर के हम इसका क्वेश्चन आंसर करते हैं प्रैक्टिस। ये N C E R T solutions है, NCERT course है, CBSE board के क्लास फोर का हिंदी, क्लास फोर का हिंदी चैप्टर पाठ्य पुस्तक से लाया गया है। फर्स्ट आएगा आपके बुक में तुम्हारी समझ से ऐसा लिखा होगा, तो उसमें जो क्वेश्चन है वो हम देखते हैं।
पहला, कभी कभी जिद्दी बन के बाढ़ नदी बालों में, नदी नालों में लाते। तो क्वेश्चन क्या है इसका? ना बादल नदी नालों नालों में बाढ़ कैसे लाते होंगे? तो इसका उत्तर है, बादल अत्यधिक बरसा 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 कर नदी नाल, नालों में बाढ़ लाते होंगे, क्योंकि और कोई तरीका उनके पास है ही नहीं। नेक्स्ट क्या है? नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। तो इस तो इसका क्या क्वेश्चन है ना, बादल ढोल कैसे बजाते होंगे? फिर से पढ़ लीजिए सर काव्यांश को। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। तो इस पंक्ति से हमें ये क्वेश्चन मिला है कि बादल ढोल कैसे बजाते होंगे। तो उत्तर है, बादल आपस में टकरा कर गर्जना करते हैं। उनकी यह गर्जना सुनकर ऐसा लगता है जैसे वे ढोल बजा रहे हैं। नेक्स्ट हमें कौन से पंक्ति दिया गया है यहाँ पर? कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह कर करते शैतानी। तो इस पंक्ति से हमें ये सवाल मिला है कि बादल कैसी शैतानियाँ करते होंगे। तो इसका आंसर है, कभी तेज हवा के साथ पानी बरसा कर, कभी दिन रात मूसलाधार पानी बरसा बरसा कर बादल शैतानियाँ करते होंगे। अच्छे से ये याद रखिए और किस सवाल का कौन सा आंसर है, किस तरह मैं लिखी हूँ, ये याद रखिए। अगर याद नहीं रहता तो वीडियो को पॉज करके आप अपने कॉपी में लिख सकते हैं। मैं बार बार यही की बात बोल रही हूँ, वीडियो को पॉज करके अपने कॉपी में आप इस सब का आंसर लिख सकते हैं ताकि आपको याद रह जाए। कैसा और कौन, नेक्स्ट आएगा कैसा कौन। तो देखिए कैसा कौन, यहाँ पर इसके अंदर कौन सा कौन से सवाल है। यहाँ पर एक ऐसे दी गई होगी जो कि मैंने ऑलरेडी कर चुकी हूँ आप लोगों के लिए। वहाँ पर ये वाला जो साइड है ना, ये वाला साइड ऑलरेडी बुक में होगा और ये पहला वाला आपके जानकारी के लिए कर दिया होगा, बुक में कर दी होगी। ठीक है, कैसा है और कौन, ठीक है, तो हम वही समाधान करेंगे। पहला वाला आपके बुक में ऑलरेडी दे चुकी है, सूरज सी चमकीली थाली। तो वैसे ही मैं यहाँ पर दो तरह के लेकर आई हूँ। आपको जो भी आंसर अच्छा लगे आप वो लिख दीजिए। अगर कुछ नया आ रहा है आपके मन में, आप जानते हो कुछ नया कर सकते हो तो वो भी ज़रूर लिखिए। अगर सही हो तो, गलत आंसर बिल्कुल मत लिखिएगा, सही हो तो आप ज़रूर लिखिएगा। चंदा सा गोरा चेहरा, हाथी सा भारी भरकम व्यक्ति, जोकर सा मज़ेदार आदमी, परियों सा प्यारा पंख, गुब्बारे सा फूला मुंह, ढोलक सा मोटा पेट। नेक्स्ट में वही और एक थोड़ी सी यहाँ पर कुछ कुछ चेंज हुई है, आप देख सकते हो। सूरज सी चमकीली थाली वही है, चंदा सा गोरा मुखड़ा, हाथी सा भारी भरकम आदमी, वहाँ पर व्यक्ति था, जोकर सा मोटा नाम, परियों सा सुंदर पंख, गुब्बारे सा फूला हुआ पेट, ढोलक सा बजता डिब्बा। इन दोनों में से आपको जो भी आंसर सही लगे आप वो कर सकते हो, चाहे ये वाला हो या फिर ये नीचे वाला का हो। अगर यहाँ पर कुछ नया आपको जो कि सही लग रहा है वो आपको करना चाहिए, आपको लग रहा है सही है तो वो भी लिख दीजिए, लेकिन सही आंसर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या होगा, कविता से आगे। ये हेडलाइन होगी कविता से आगे। तो इसके अंदर क्या क्या क्वेश्चन आएगी हम ये देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, तूफान क्या होता है, बादलों को तूफानी क्यों कहा गया है। यहाँ पर दो क्वेश्चन है, देखो पहला आया है तूफान क्या होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन बादलों को तूफानी क्यों कहा गया है। तो उत्तर है तूफान तेज हवा होती है। तूफान क्या होती है? तूफान तेज हवा होती है। बादलों को तूफानी इसीलिए कहा गया है क्योंकि कभी-कभी वे तेज हवा के साथ मूसलाधार वर्षा बरसाते हैं। नेक्स्ट ख नंबर, साल के किन किन महीनों में ज़्यादा बादल छाते हैं? उत्तर, जुलाई और अगस्त के महीने में। जुलाई और अगस्त के महीने में, साल के जुलाई और अगस्त के महीने में बादल के छाते होते हैं, ज़्यादा बादल के छाते होते हैं। नेक्स्ट गौ नंबर क्वेश्चन, कविता में काले बादलों की बात की गई है, क्या बादल सचमुच काले होते हैं? कविता में हमें काले बादलों की बात कही गई है, लेकिन हम ये सोच रहे हैं कि क्या सचमुच काले बादल होते हैं? आप लोग तो बादल बहुत बार देखे होंगे और बहुत रूप से देखे होंगे, बहुत रंग से देखे होंगे, आपको पता ही होगा सभी बादल काले होते ही नहीं है, कुछ सफ़ेद भी होते हैं। तो उत्तर हम वही लिखेंगे, सभी बादल काले नहीं होते, कुछ सफ़ेद भी होते हैं। नेक्स्ट ग नंबर, कक्षा में बातचीत करो और बताओ कि बादल किन किन रंगों के होते हैं। तो ये देखो इसका आंसर ये होगा, बादल काले, भूरे और सफ़ेद रंग के होते हैं। अच्छे से याद रखिए, बादल काले, भूरे और सफ़ेद रंगों के होते हैं। सुबह और शाम को बादल लाल रंग के भी दिखाई देती है। ठीक है, नेक्स्ट क्या हेडिंग है, कैसे कैसे बादल। तो यहाँ पर हमें चित्र बनाने के लिए कहा गया है, तरह तरह बादलों के चित्र बनाओ। उत्तर, तरह तरह बादलों यानी कि यहाँ पर देखिए हमें दिया गया है काले काले बादल हम बनाएँगे, काले काले डरावने बादल। तो काले काले डरावने बादल देखो ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। इसका रंग मैंने नहीं दी, आप चाहिए तो उसको काले कलर का कर दीजिएगा ताकि वो डरावना दिखे। और गुब्बारे से गालों वाले का बादल बनाएँगे, गुब्बारे से गालों वाले एक ऐसे बादल बनाएँगे जिसका गाल गुब्बारे जैसा होगा। और भी पिक्चर है, आप लोग नीचे मिल जाएगी आपको। यहाँ पर मैंने कलर दी हूँ और वहाँ पर मैंने यहाँ पर कलर नहीं दी हूँ और वहाँ पर मैंने कलर दी हूँ। तो आपको जो भी अच्छा लगे, अगर कलर वाला अच्छा लगे तो वो कीजिए, करके कलर दे दीजिए। अगर कलर वाला नहीं अच्छा लग रहा है तो सिंपल करके उसका बस ऐसे नज़ारा कीजिए जो कि काले काले दिखे और डरावना दिखे और गुब्बारे जैसे गाल वाले दिखे और हल्के फुल्के सुहाने जैसे भी सुंदर सा बादल दिखाई दे हमें। वैसे ही मैंने पिक्चर यहाँ पर भी बहुत सारी है, यहाँ पर ये देख लो और ये भी देख लो, ठीक है। तो आपको जो अच्छा लगे वो आप कर कर दीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट चलो, ये तो पिक्चर की बात कही, बहुत सारे बच्चों की बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया अलग अलग चित्र कर सकते हैं बहुत सारे बच्चे। तो आप लोगों के बादलों के चित्र आप लोग कैसे बनाते हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है। देन नेक्स्ट ख के नंबर क्या है क्वेश्चन हमें देखना चाहिए। कविता में बादल को भोला कहा है, ठीक है, कविता में बादल को भोला कहा गया है, हम भी देखें। इसके अलावा बादलों के लिए और कौन-कौन से शब्द का इस्तेमाल किया गया है, कहाँ पर कविता में क्या क्या किया गया है इस्तेमाल भोला को छोड़कर। नीचे लिखे अधूरे शब्द को पूरा करो। म इसमें छोड़ दिया गया, जी छोड़ दिया गया, तू छोड़ दिया गया एंड सो छोड़ दिया गया। तो यहाँ पर क्या होगा तो वही देखेंगे, ठीक है। तो आंसर देखिए, सॉरी यहाँ पर थोड़ी सी गलत हो गई, ये सही होगी, ठीक है, ये वाला मिटा दीजिए, ये वाला नहीं होगी, ये सही होगी, ठीक है, सही होगी, ठीक है, गलती से सो लिखती हूँ। उत्तर क्या होगा, ना फर्स्ट वाले का होगा मतवाले, जिद्दी, शैतान, तूफानी, ठीक है। देन नेक्स्ट बारिश की आवाज़ें, बारिश की आवाज़ के बारे में हम लिखेंगे। कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर झर बरसाते पानी, पानी के बरसने की आवाज़ है झर झर झर, पानी के बरसने की कुछ और आवाज़ें लिखें। तो बारिश की आवाज़ें, और हमें यहाँ पर पंक्ति दी है, कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर बरसाते पानी, तो यहाँ पर जो झरझर है वो पानी की बरसाने की आवाज़ है। तो पानी की बरसाने की आवाज़ और भी बहुत कुछ है, झरझर तो सिर्फ एक ही अकेला नहीं है, बहुत कुछ आवाज़ है। तो और क्या क्या है हम उसे लिखना है। और है टप टप होगी, छप छप होगी, टिप टिप भी होगी, ठीक है। तो ये सब हो गया। अगर आपको और कुछ पता है तो वो आप भी लिख सकते हैं। ये एक रिमझिम रिमझिम भी होगी। देन कैसे कैसे पेड़, कैसे कैसे पेड़, तो देखिए बादलों की तरह पेड़ भी अलग अलग आकार के होते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया है, कैसे कैसे पेड़, ठीक है कोई बात नहीं, हम पहले पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, उसके बाद हमें समझ में आ जाएगा। बादलों की तरह पेड़ भी अलग अलग आकार के होते हैं। कोई बरगद सा फैला हुआ और कोई नारियल के पेड़ जैसा ऊंचा और सीधा। अपने आसपास अलग अलग तरह के पेड़ देखो, तुम्हें उनमें कौन कौन सा आकार दिखाई देते हैं। सब मिलकर पेड़ों पर एक कविता भी तैयार करो। चलो मैंने अपने हिसाब से कविता तैयार की हूँ, तो देखो क्या लिखी हूँ। उत्तर, कोई पेड़ पीपल सा विशाल, कोई पेड़ नींबू सा छोटा, कोई बांस जैसा लंबा और पतला है तो कोई नीम सा घना है और कोई बबुल्स जैसा टेढ़ा मेढ़ा है। अगर आपको ये गीत पसंद आए, ये गाना पसंद आए, या फिर मैं बोलूँ कि ये कविता पसंद आए, तो ये आप लिख सकते हो। अगर इसके अलावा आपको और भी कुछ इसमें जुड़ना हो या फिर बहुत अच्छा बनाना हो, और भी अच्छा बनाना हो, तो आप ज़रूर अपने घर से या फिर अपने टीचर से सहायता लीजिए और उसे सुंदर बना दीजिए।